Welcome back students again to my YouTube channel B H S S book. Students जैसा कि आप जानते ही हो कि इससे पहले मैंने दो वीडियोस अपलोड किए थे इस सीरीज़ के, जो कि मैंने JKBOSE CLASS 10TH के जो मॉडल पेपर्स हैं जो हम डिस्कस कर रहे थे। तो इससे पहले मैंने इंग्लिश और साइंस के जो मॉडल पेपर हैं उनको मैंने यहाँ पे डिस्कस किया आपके साथ JKBOSE CLASS 10TH के। तो इसी सीरीज़ को आगे ले, ले जाते हुए मैं आज जो आपके लिए पेपर लाया हूँ वो है मैथमेटिक्स का paper, class 10th JKBOSE model paper mathematics का मैं आज लाया हूँ। तो आज का वीडियो हम वीडियो में हम यही देखेंगे कि मैं जो मैथमेटिक्स का पेपर है वो किस तरह का रहने वाला है आपको। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर और बेल आइकन को भी आप प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस जो होंगे उनकी नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रही। और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इस पैटर्न का पता चल सके। तो चलो हम वीडियो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये मैथमेटिक्स का पेपर है, तो ध्यान से देखिएगा क्योंकि मैथमेटिक्स जो है ये बच्चों को ज़्यादा टफ लगता है, लगता है, है तो नहीं तो लेकिन लगता तो है। बच्चों को क्या करना चाहिए, कंटिन्यूसली रिवीजन करना चाहिए, मैथमेटिक्स का रिवीजन करना तो फिर ये उतना टफ नहीं होता है बच्चों के लिए। तो मैं जैसे कि उन पिछले पेपर पेपर्स में इंग्लिश या साइंस के टोटल एटी मार्क्स हैं, तो इसमें भी एटी मार्क्स हैं और ट्वेंटी आपका इंटरनल असेसमेंट होगा। तो आपका इसमें भी थ्री आवर्स होगा। अब एज़ पर इसमें भी तो टाइमिंग नहीं लिखा है, लेकिन थ्री आवर्स ही होगा। जनरल इंस्ट्रक्शन अगर हम देखेंगे, जनरल इंस्ट्रक्शन में है टोटल इसके जो होते हैं चार सेक्शंस होते हैं, A B C and D. जिस तरह से पिछले पेपर्स में भी चार सेक्शन है, इसमें भी चार सेक्शन है, A B C and D. तो सेक्शन ए में अगर हम देखेंगे, सेक्शन ए में क्वेश्चन नंबर वन से लेकर question number twenty, total number of question twenty होते हैं। इसमें ये के ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं, ये सारे ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं, वन मार्क के होते हैं। सेक्शन बी में होते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स तक। इनमें comprise of six question of two marks, छः क्वेश्चन आपको टू मार्क्स होंगे। और सेक्शन सी में क्या होगा, सेक्शन सी में आपको होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन से लेकर थर्टी फोर तक, ये एट क्वेश्चन होंगे जिनके थ्री मार्क्स होंगे। और जो सेक्शन डी होगा उसमें क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी फोर्टी तक होंगे और इसमें टोटल छः क्वेश्चन होंगे फोर मार्क्स के।
Overall choice, there is no overall choice, overall choice तो नहीं होगी। However an internal choice has been provide in two questions of one mark. दो क्वेश्चन इंटरनल चॉइस होगी लेकिन ओवरऑल चॉइस नहीं होगी, खाली इंटरनल चॉइस होगी। यानी कि क्वेश्चन नंबर जो सेक्शन ए में है उस उनमें दो क्वेश्चंस की जो वन मार्क के क्वेश्चन होंगे उनमें इंटरनल चॉइस होगी। इसी तरह दो क्वेश्चन जो टू मार्क्स के होंगे उनमें इंटरनल चॉइस होगी। इसी तरह तरह थ्री थ्री क्वेश्चन जो होंगे जिनमें थ्री क्वेश्चन होंगे थ्री मार्क्स के जिनमें इंटरनल चॉइस होंगी। And you have to attempt only one of the choice in such questions, यानी कि उनमें आपको खाली एक करना होगा। और three questions of four marks, यानी और जो फॉर्म फोर मार्क के क्वेश्चन है उनमें भी आपको तीन क्वेश्चंस में इंटरनल चॉइस होगी। तो सेक्शन ए में अगर हम देखेंगे, सेक्शन ए यहाँ से सेक्शन ए में टोटल यहाँ से देखिए आप, टोटल यहाँ पे होगी ट्वेंटी क्वेश्चंस। तो इनमें से देखिए यहाँ से यहाँ पे फिल इन the blanks भी होंगे आपको, fill in the blanks true और फॉल्स होंगे वन मार्क के क्वेश्चन में। इस तरह से आपको ऑब्जेक्टिव इसमें सारे क्वेश्चंस होंगे आपको। यहाँ से देखिए डेफिनेशन भी बता रहा है, क्योंकि इसमें वन वर्ड आपको बताना है कोलिनियर पॉइंट्स क्या होता है। वन वर्ड के भी हो सकते हैं, वन सेंटेंस के भी हो सकते हैं, जिस तरह से फॉर्मेट उनका भी था। Write a formula of find the area, write a formula for find the area of triangle A B C with coordinates हैं। इसने यहाँ से कोऑर्डिनेट्स दिए हैं, ट्रायंगल का एरिया हमें निकालना है, उसकी फार्मूला होती है वो आपको बतानी है। टोटली इसमें होंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस। फिर इसी तरह क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक इनकी टू मार्क्स होंगे, टोटल इनमें टू टू मार्क्स होंगे। इसमें भी देखिए यहाँ से क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर जो क्वेश्चन नंबर है इसमें इंटरनल चॉइस दी है। देखिए आप, या तो आप इसको इसको करना है या तो इनको करना है। इसी तरह फिर सेक्शन सी है, सेक्शन सी में अभी आपको दो क्वेश्चंस में इंटरनल देखिए यहाँ से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है इसमें इसने इंटरनल चॉइस दी, या तो आपको ये करना है या ये करना है। यहाँ से क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में भी इसको आप देख सकते हैं इंटरनल चॉइस है। फिर सेक्शन डी है, इसमें फोर फोर मार्क्स है। तो यहाँ से भी देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की इंटरनल चॉइस है, दो में से एक ही करना है। Question number thirty six, thirty seven में भी देखिए, थर्टी सेवन में भी इंटरनल चॉइस है आपको, आपको। तो ये रहे चार सेक्शंस किस तरह के आपको क्वेश्चंस होने वाले हैं, टोटल आपको एटी में से होंगे। तो ये रहा है, ये वो फॉर्मेट है जिसमें से आपको हर चैप्टर में से कितने मार्क कितने मार्क्स होंगे। देखिए अगर हम रियल नंबर्स की बात करेंगे, चार मार्क्स फोर मार्क्स हैं। तो डिस्ट्रीब्यूशन की किस तरह दी है इसमें, इसमें।
दो क्वेश्चन होंगे जो जिनमें जो ऑब्जेक्टिव होगी और टू क्वेश्चंस का हो जो टू मार्क्स का होगा एक क्वेश्चन। पॉलिनोमियल्स में आपको वन एंड फोर मार्क्स हैं तो वन और थ्री इस तरह का होने वाला है, यानी कि one objective and three marks का क्वेश्चन होगा। इस तरह लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल, इसमें वन टू थ्री यानी कि सिक्स मार्क्स हैं तो वन मार्क का भी, टू मार्क का भी और थ्री मार्क, यानी ऑब्जेक्टिव एक भी तो दो मार्क्स का और थ्री मार्क्स। इस तरह आप देख सकते हो हर किसी में दिया है। सबसे ज़्यादा मार्क्स किसको है? सबसे ज़्यादा मार्क्स क्वाड्रेटिक इक्वेशन में है, इसमें वन मार्क, थ्री मार्क और फोर मार्क, टोटल इसमें एट मार्क्स है। तो आप इस यहाँ से मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन भी देख सकते हैं। तो ये वीडियो शॉर्ट ही रहा, आप मेहनत करते रहिए, मेहनत करते रहिए कंटिन्यूसली, क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स तो मार्च में होने वाले हैं अब। तो जो विंटर्स है इसको आप बहुत ही अच्छी तरह से इस्तेमाल कीजिए। घर में बैठे हो तो आराम से इसको हर किसी सब्जेक्ट में अच्छे से टाइम डिस्ट्रीब्यूट करके उस पर स्पेंड कीजिए और मैथमेटिक्स में रिवीजन बहुत ही ज़्यादा करने की ज़रूरत है। Thank you so much for watching this video. अगर आप ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.